आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने कुछ पिक्चर्स देख रहे होंगे आप लोग, और इन शब्दों को, इन पिक्चर्स को आप लोग हमेशा चर्चा में देखते रहते हैं। और आप देखेंगे कि दीपावली का टाइम हो तो हम लोग जो चाइनीज लाइटें होती हैं ना, उनका बायकॉट करते हैं, बहिष्कार करने की बात करते हैं। या फिर आप देखिए वहाँ की जो चाइनीज और भी वस्तुएँ होती हैं उनके बायकॉट यानी कि बहिष्कार की बात हम लोग करते रहते हैं। लेकिन हकीकत के आंकड़े कुछ और ही बयां करते हैं। आप सभी जानते हैं कि 2020 में गलवान घाटी यानी कि लद्दाख में भारतीय सेना और चाइनीज सेना के बीच टकराव हुआ था और उसमें आपने देखा होगा कि हमारे भारत के कुछ जवान शहीद भी हुए थे। और उसके बाद आप देखेंगे कि भारत का व्यापार और बढ़ गया China के साथ, कमने की बजाय, कम होने की बजाय। यानी कि कहने का मतलब है कि हम लोग आयात अगर 10 रुपये का करते थे पहले, तो इस युद्ध के बाद 20 रुपया या 30 रुपये का हो गया, यानी कि कमी नहीं आई, बढ़ोतरी आई है। तो इसका मतलब सीधा सा ये हुआ कि जो हम लोग बायकॉट करते रहते हैं, ट्विटर पर ट्रेंड कराते रहते हैं या चिल्लाते रहते हैं बहिष्कार करो चाइनीज सामानों का, इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ा है। और यही सब आंकड़े आज आप लोग इस क्लास में देखेंगे। तो आप लोगों को समझ में आना चाहिए कि हमारे आपके कहने भर से कुछ नहीं होता है। और आप देखिए कि बहिष्कार तभी, या आप देखिए आयात तभी कम किया जा सकता है जब कोई दूसरा विकल्प उपलब्ध करवा दिया जाए। अब आप लोग कहेंगे कि दूसरे विकल्प का मतलब क्या है यहाँ, तो मान लीजिए कि आप देखिए कि कोई चाइनीज मोबाइल दस हज़ार रुपये का मिल रहा है और उसमें आप देखिए सभी फीचर्स हैं। वही भारत में अगर कोई और कंपनी का मोबाइल पंद्रह हज़ार का मिल रहा है तो लोग पंद्रह हज़ार का क्यों खरीदेंगे, वो दस हज़ार का खरीदेंगे ना, वहाँ उनकी देशभक्ति काम नहीं करेगी। और अगर आप लोगों को China पर निर्भरता कम करनी है तो जनता को उसके विकल्प उपलब्ध करवाने होंगे। उसी तरह का मोबाइल आप लोग दस हज़ार, नौ हज़ार में उपलब्ध करवाइए, लोग खरीदेंगे। और दूसरे या कोई भी सामान की बात करिए, जब लोगों के सामने विकल्प होंगे तभी वो एक विकल्प को छोड़ पाएंगे, दूसरे को चुन पाएंगे। अब आप देखिए विकल्प ही ना हो तो मजबूरी में आप देखिए चाइनीज सामानों को लोगों को खरीदना होगा, वही हो रहा है। तो चलिए हम लोग एक बार China को देख लेते हैं। ये हमारा पड़ोसी China है और इसकी राजधानी की बात करें तो बीजिंग है। और आप देखेंगे कि इसे आज़ादी कब मिली थी? 1 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को। और हम लोगों को आज़ादी कब मिली थी? 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। और इस तरह की झड़पें हमेशा होती रहती हैं। अभी हाल ही में आप लोगों ने देखा कि जो अरुणाचल प्रदेश है, जिसकी राजधानी ईटानगर है, यहाँ तवांग क्षेत्र में झड़प हुई है और हमारे कुछ सैनिक इसमें घायल हुए हैं। लेकिन आप लोगों को एक बात हमेशा बता देता हूँ, इस पर आप लोग देखते हैं कि खूब राजनीति होती रहती है, लेकिन आपको मालूम होना चाहिए कि हम लोग हकीकत में China से इकोनॉमी यानी कि अर्थव्यवस्था में हम लोग बहुत पीछे हैं, इसमें कोई दोहराए नहीं होनी चाहिए। पाकिस्तान हम लोगों से बहुत पीछे है, लेकिन China से हम लोग बहुत पीछे हैं। लेकिन एक बात और याद रखिएगा, उन्नीस सौ बासठ का युद्ध हो या उससे लेकर अभी तक हमारी सेना कभी कमजोर नहीं थी। और आप देखेंगे कि भले हम लोग टेक्नोलॉजी में, हथियारों में कमजोर हैं और हमारी जो रक्षा क्षेत्र है उस पर कम पैसा खर्च करते हैं हम लोग China की तुलना में, लेकिन अगर आप देखिए कि डायरेक्ट फाइट होती है, जैसे अभी सामने कई बार देखने को मिली, तो इसमें हमारे सैनिक China के सैनिक पर भारी पड़ते हैं और China के द्वारा सही आंकड़े नहीं बताए जाते हैं। अभी भी ऐसा कहा जा रहा है कि हमारे 4 से 5 सैनिक घायल हुए, उनके कई सैनिक घायल हुए। और इसी तरह का आपने देखा होगा लद्दाख में भी हमारे कुछ सैनिक जिस शहीद हुए थे उससे कहीं ज्यादा उनके सैनिकों के मरने की जानकारी आई थी, लेकिन उन्होंने कभी स्वीकार नहीं किया, वो बताते ही नहीं, कुछ भी होता रहे। लद्दाख हो, हिमाचल प्रदेश हो, उत्तराखंड हो, सिक्किम हो, अरुणाचल प्रदेश, 5 राज्यों की सीमा हमारी लगती है किससे? China से। और देखिए मैकमोहन रेखा आप लोगों ने सुनी होगी, ये तिब्बत और भारत के बीच खींची गई थी अंग्रेजों के समय में, लेकिन तिब्बत पहले आजाद देश हुआ करता था, लेकिन China ने इस पर कब्जा कर लिया। अब आप देखेंगे हमारी सीमा China से लगने लगी है। तो China का वही हाल है एक समय जो अंग्रेजों का हुआ करता था विस्तारवादी नीति को लेकर। और आप देखेंगे कि जितने भी देशों से इसकी सीमा लगती है लगभग सभी से सीमा विवाद भी China का चल रहा है। तो सबसे बड़े भागीदारों में से एक है China हमारे लिए, और अमेरिका के बाद चीन भारत का दूसरा सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार है। और 2021-22 में भारत चीन द्विपक्षीय व्यापार एक सौ पंद्रह दशमलव तिरासी बिलियन अमेरिकी डॉलर का था, यानी कि भारत और China के बीच व्यापार की बात हो रही है। और यह भारत के कुल 1035 बिलियन अमेरिकी डॉलर के व्यापार का ग्यारह दशमलव दो परसेंट था। अमेरिका और अगर आप लोग देखें भारत अमेरिका के व्यापार की तो ग्यारह दशमलव चौवन परसेंट है, यानी कि सबसे ज्यादा व्यापार हम लोग अमेरिका के साथ करते हैं, उसके बाद हम लोग China के साथ करते हैं, ठीक है। और लगभग 2 दशक पहले एक व्यापारिक भागीदार के रूप में चीन 10वें स्थान पर था, लेकिन आप देखेंगे अब दो हज़ार दो तीन से यह शीर्ष भागीदारों में से एक बन चुका है। और चीन 2011-12, 2013-14 और 2017-18 और 2021 20-21 में भारत का शीर्ष व्यापारिक भागीदार था।
और अमेरिका और चीन के अलावा 2021-22 के दौरान भारत के शीर्ष 10 व्यापारिक साझेदारों में अन्य आठ देशों में संयुक्त अरब अमीरात है, सऊदी अरब है, इराक है, सिंगापुर, हांगकांग, इंडोनेशिया, दक्षिण कोरिया, ऑस्ट्रेलिया। एक क्रम आप लोग याद रख सकते हैं, टॉप टेन को याद रख सकते हैं। पहले नंबर पर अमेरिका है सबसे ज्यादा जिससे हम लोग व्यापार करते हैं। कुल व्यापार का ग्यारह दशमलव चौवन परसेंट हम लोग व्यापार किसके, अमेरिका के साथ करते हैं। फिर हम लोग दूसरे नंबर पर चाइना के साथ ग्यारह दशमलव दो परसेंट का व्यापार करते हैं, ठीक है। और अमेरिका और चीन के साथ भारत के व्यापार में प्रमुख अंतर देखें तो अमेरिका और चीन के साथ भारत के व्यापार में प्रमुख अंतर यह है कि 2020 21-22 में भारत का अमेरिका के साथ व्यापार अधिशेष बत्तीस दशमलव पचासी बिलियन अमेरिकी डॉलर था, जबकि चीन के साथ व्यापार में भारत को तिहत्तर दशमलव इकतीस बिलियन अमेरिकी डॉलर का नुकसान हुआ है, जो किसी भी देश के लिए सबसे अधिक है। अब आप लोग कहेंगे कि ये अधिशेष क्या है, ये व्यापार नुकसान क्या है। सीधी सी बात आप लोग एक उदाहरण के जरिए आप लोग समझिए। आप किसी को कुछ बेचते हैं, किसी से कुछ खरीदते हैं, आप लोगों के बीच व्यापार चल रहा है, तो आप देखिए कि आप लोग खरीद कम क्या करें, खरीद ज्यादा रहे, बेच कम रहे, यानी कि नुकसान तो आपको होगा ना। मान लीजिए सौ रुपया की व्यापार हो रहा है आप दोनों के बीच, और जिसमें से आप देखिए कि कितना खरीद रहे हैं आप लोग, सत्तर तिहत्तर रुपए का खरीद खरीद कर रहे हैं उससे, कितना, सत्तर तिहत्तर रुपए का आप लोग खरीद खरीद कर रहे हैं। बाकी आप देखिए सत्ताईस परसेंट के कर, लगभग आप लोग क्या कर रहे हैं, सत्ताईस से तीस परसेंट, तीस रुपए का आप लोग, सत्ताईस से तीस रुपए का आप लोग बेच रहे हैं उसे सामान। तो इसमें घाटा किसे हो रहा है, आपको हो रहा है, क्योंकि आप लोग सत्तर तिहत्तर रुपए का खरीद रहे हैं और सत्ताईस से तीस रुपए का आप लोग बेच पा रहे हैं उसे, उसे फायदा है और हमें घाटा है। और चीन से भारत का आयात अगर आप लोग देखें, आयात मतलब हम लोग कुछ खरीद रहे हैं, निर्यात का मतलब हम लोग बेच रहे हैं, ये याद रखिएगा, ये सब अर्थव्यवस्था में आप लोग पढ़ते हैं। तो चीन से भारत का आयात दो हज़ार एक दो और दो हज़ार इक्कीस बाईस के बीच आप देखेंगे कि दो बिलियन अमेरिकी डॉलर से बढ़कर चौरानवे दशमलव पांच बिलियन अमेरिकी डॉलर हो गया है। कहने का मतलब आप समझ रहे हैं, दो हज़ार एक दो में, फिर से सुन लीजिए, दो हज़ार एक दो में हम लोग भारत चाइना से दो बिलियन अमेरिकी डॉलर का आयात करता था, जो 2021-22 में बढ़कर कितना हो गया, चौरानवे दशमलव संतावन बिलियन अमेरिकी डॉलर का हो गया। कहां दो, कहां चौरानवे, पंचानवे ही समझिए आप लोग। तो इतना हम लोग उस पर निर्भर हो चुके हैं हम लोग। और इसी अवधि में भारत द्वारा चीन को लगभग एक बिलियन अमेरिकी डॉलर से बढ़कर केवल 21 बिलियन अमेरिकी डॉलर का निर्यात किया गया है।
अब आप लोग आंकड़े समझकर आप लोगों का दिमाग कंफ्यूज हो गया होगा। यानी कि हम लोग आयात दो बिलियन था हमारा दो हज़ार एक दो में, उसका बढ़कर कितना हो गया? चौरानवे दशमलव संतावन बिलियन अमेरिकी डॉलर का हम लोग आज के समय में आयात कर रहे हैं। और जो आ, हम लोग निर्यात करते थे दो हज़ार एक दो में, वो हम लोग एक बिलियन अमेरिकी डॉलर का निर्यात करते थे, यानी कि सामान China को बेचते थे। लेकिन वो अभी तक बढ़कर दो हज़ार एक दो से दो हज़ार इक्कीस बाईस के तक इक्कीस मिलियन, इक्कीस बिलियन, इक्कीस बिलियन अमेरिकी डॉलर का हुआ। लेकिन आयात कितना हो गया? दो से चौरानवे, और निर्यात कितना हुआ? एक बिलियन से इक्कीस बिलियन। यानी कि आप देखिए कि हम लोगों ने ज्यादा बेच कुछ नहीं पाए, हम लोग खरीदना खरीदना ज्यादा निर्भर हो गए उस पर। तो ये याद रखिएगा, हम लोग आयात क्या करते हैं। भारत द्वारा आयात की जाने वाली प्रमुख वस्तुएं विद्युत मशीनरी, उपकरण और उनके पुर्जे, टेलीविजन, छवि, ध्वनि रिकॉर्डर, नाभिकीय रिएक्टर, बॉयलर, मशीनरी, यांत्रिक उपकरण, उनके पुर्जे, जैविक रासायनिक, प्लास्टिक और इनसे इससे बनी वस्तुएं। प्लास्टिक की वस्तुओं से पड़, भरा पड़ा हुआ है मार्केट, चाइनीज वस्तुओं से आप लोग देखते हैं। मोबाइलों को देख लीजिए, एक तरफा आप देखते हैं China, चाइनीज मोबाइलों का हमारे मार्केट पर कब्जा है। और उर्वरक आप लोग देखेंगे ये हम लोग सब किससे, China से खरीदते हैं। और सबसे महत्वपूर्ण आयातित वस्तुओं में आप देखेंगे personal computer, laptop, palm top, monolithic integrated circuit, digital, lithium ion, solar cell और यूरिया, ये हम लोग सबसे ज़्यादा आयात करते हैं किससे, China से। और प्रमुख निर्यात में यानी कि हम लोग दे क्या रहे हैं China को, बेच क्या रहे हैं, तो इसमें आप देखेंगे दो हज़ार इक्कीस बाईस में चीन को भारत का निर्यात उसके कुल शिपमेंट का पाँच परसेंट था। और शीर्ष निर्यात वस्तुओं में आप देखेंगे अयस्क, स्लेग और राख हम लोग बेचते हैं, कार्बनिक रसायन, खनिज, ईंधन, तेल और उनके आसवन के उत्पाद, बिटुमिनियस पदार्थ और खनिज मोम हम लोग उसे बेचते हैं, लोहा और इस्पात बेचते हैं, एल्यूमिनियम इससे बनी वस्तुएं भी हम लोग China को बेचते हैं, कपास भी हम लोग बेचते हैं। एकल वस्तुओं में लाइट नेप्थलीन भारत का सबसे मूल्यवान निर्यात था, ये भी हम लोग China को बेचते हैं। और चीन पर भारी आयात निर्भरता का अर्थ क्या है, तो सरकार के दृष्टिकोण से राजनीतिक और सुरक्षा चुनौतियों तक गहरी हो जाती है जब देश एक दुश्मन या फिर अमित्र देश से उत्पादों और सेवाओं के आयात पर निर्भर होता है, और हम लोग निर्भर हैं ही। भारत अपने फार्मास्यूटिकल उद्योग में उपयोग होने वाली अधिकांश सक्रिय दवा सामग्री का आयात चीन से करता है और चीन एपीआई की लागत भारतीय बाजार की तुलना में कम देखने को मिलेगा। समस्या की गहराई कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान तब सामने आई जब यात्रा प्रतिबंधों के कारण भारत में चीनी एपीआई के निर्यात को अस्थायी रूप से प्रतिबंधित कर दिया गया, तो इसके परिणाम स्वरूप भारत को एपीआई के अपने निर्यात में भी कटौती करनी पड़ी थी। यानी कि हम लोग इतने निर्भर हो गए हैं दूसरे पर, सामने वाले पर, कि अगर वो कुछ हमें बेचेगा नहीं तो हम लोग बंद हो जाते हैं, हम लोग ठप पड़ जाते हैं, हमारे उद्योग धंधे।
और भारत भारत में उत्पादित कोयला ऊर्जा का लगभग 24 परसेंट उन संयंत्रों से आ सकता है जो चीन से आयातित महत्वपूर्ण उपकरणों का उपयोग कर रहे हैं, और इसलिए इसे रणनीतिक निर्भरता नहीं माना जा सकता है, लेकिन निश्चित रूप से यह एक सुरक्षा चुनौती बनी हुई है। जबकि चीन से इस तरह के आयात को सीमित करने, यहाँ तक कि प्रतिबंधित करने की मांग की जा रही है, और इसका सीधा सा अर्थ होगा कि निजी भारतीय विद्युत कंपनियों को उच्च लागत का सामना करना पड़ेगा। China से हमें सस्ता मिल रहा है तो हम लोग खरीद रहे हैं, और आयात कम करने की बात होती थी लेकिन बढ़ता जा रहा है। तो ये क्लियर याद रखिएगा कि हमारे तुम्हारे बहिष्कार करने से कुछ नहीं होता है। अब आप देखिए जो हमारे मार्केट में वस्तुएं आ चुकी हैं हम लोग उसका बहिष्कार करते हैं, लेकिन आप सभी जानते हैं कि उन्हें जलाते हैं हम लोग, तोड़ते फोड़ते हैं, लेकिन उनकी कीमत हम लोग तय कर चुके हैं, हम लोग दे चुके हैं, तो उससे हमारे ही देश को नुकसान हो रहा है, ना कि China को। China को तब होगा जब हम लोग खरीदें ही ना, हमारे भारत में आयात ही उसका कम हो जाए, समझ रहे हैं? तो ये आप लोग क्लियर याद रखिएगा। चीन पर अति निर्भरता का मुकाबला करने हेतु भारत द्वारा उठाए गए कदम क्या है? चाइनी चाइनीज ऐप ऐप्स पर बैन, तो देखिए ना के बराबर है उसके लिए। भारत द्वारा कई क्षेत्रों में चीनी निवेश की जांच में सख्ती की गई। साथ ही सरकार द्वारा चीनी कंपनियों को 5G परीक्षण से बाहर रखना, एपीआई के लिए आयात निर्भरता में कटौती, बल्क ड्रग पार्क और पीएलआई योजना को बढ़ावा देना, घरेलू फार्मों के अवसरवादी अधिग्रहण का पर अंकुश, चीन पर एफडीआई प्रतिबंध, चीनी बिजली उपकरणों के आयात पर वास्तविक प्रतिबंध और स्थानीय निर्यात विनिर्माताओं के लिए के हित में एल्यूमिनियम के कुछ सामानों और रसायनों पर पाँच वर्ष के लिए एंटी डंपिंग शुल्क लगाया गया है। भारत को वैश्विक आपूर्तिकर्ता बनाने और आयात बिलों में कटौती के लिए बारह क्षेत्रों की पहचान की गई है। ये क्षेत्र कौन कौन से हैं? खाद्य प्रसंस्करण, जैविक खेती, लोहा, एल्यूमिनियम, तांबा, कृषि रसायन, इलेक्ट्रॉनिक्स, औद्योगिक मशीनरी मशीनरी, फर्नीचर, चमड़ा और जूते, ऑटो के पुर्जे, कपड़ा और कवर ऑल, मास्क, सैनिटाइजर, वेंटिलेटर। तो ये कहानी है, आप देखेंगे कि इसकी भारत सर्वाधिक महत्वपूर्ण उत्पादों के आयात पर अपनी सामरिक निर्भरता को पूरी तरह समाप्त नहीं कर सकता है। हालांकि चीन की भूमिका को व्यापार के क्षेत्र में कम करके भारत इस क्षेत्र में निर्भरता में विविधता ला सकता है। कहने का मतलब यह है कि अगर हम सोचें कि हमारी सरकार भी एक कदम उठा ले और पूरी तरह से China पर व्यापार कम कर दे, समाप्त कर दे पूरी तरह से, जो निर्भरता हमारी बनी हुई है वो पूरी तरह से हम लोग रोक दें, ऐसा संभव भी नहीं है। दुनिया भर के कानून है, तो कम कर सकते हैं हम लोग। क्या कर सकते हैं कि जैसे आप देखिए कोई सामान है चाइनीज सामान, तो उसी का विकल्प हम लोग मार्केट में उपलब्ध करवा देंगे, थोड़ा सस्ता रहेगा, टिकाऊ रहेगा, तो लोग अपने आप आप देखेंगे चाइनीज सामानों को खरीदने की बजाय भारतीय सामान खरीदेंगे, या भारत की मार्केट में, हमारे देश की मार्केट में दूसरा सामान कोई उपलब्ध होगा अच्छी क्वालिटी का, सस्ता, तो उसे खरीदना शुरू कर देंगे। तो China का जो सामान रहेगा वो अपने आप कम होने लगेगा। ठीक है। भारत व्यापार क्षेत्र में निर्भरता में विविधता, अमेरिका, यूरोप, दक्षिण कोरिया, जापान के साथ अधिक आयात निर्यात करके ला सकता है। इस तरह भारत उन देशों पर अपनी निर्भरता बढ़ाएगा जिसके साथ उसके अच्छे राजनीतिक संबंध भी है। एक विकल्प ये भी बताया जा रहा है कि आप ऐसा भी कर सकते हैं कि China की बजाय आप लोग जिससे आपके जिन देशों से अच्छे संबंध हैं उन पर आप लोग उनसे सामान खरीदिए। वो वहां आत्मनिर्भरता को और अधिक प्रोत्साहन देना एक विवेकपूर्ण तरीका हो सकता है। जिन क्षेत्रों में भारत एक शुद्ध शुद्ध आयातक है और इसमें प्रौद्योगिकी और पूंजी की बड़ी भूमिका होगी। अब आप सीधा सीधा सा समझ गए होंगे आप लोग, मुझे लगता है घुमा फिराने की बात जरूरत नहीं है। सीधी सी बात है कि इतना सब करने के बाद फिर भी आप देखिए हमारी सरकारें कहती रही हो, चाहे कोई भी करता रहा हो, लेकिन आयात हमारा बड़ा है, मतलब बड़ा है। चाहे आप देखिए हमारे सैनिक शहीद हुए हैं या झड़पें हुई हो, इससे हमारे व्यापार पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा है कि व्यापार कम नहीं हुआ है, व्यापार बल्कि बड़ा है। तो यही है पूरी कहानी, ठीक है। और इस तरह के टॉपिक पर मुझे लगता है कि एक सामान्य जानकारी आप लोगों को होना चाहिए, क्योंकि आप देखते हैं कि हमारे देश में लाइटें तोड़ी जाती हैं, टीवी फोड़ी जाती है, मोबाइल फोड़े जाते हैं इसकी बहिष्कार के लिए, लेकिन उसका प्रभाव कोई नहीं पड़ता है, ये आप लोगों को याद होना चाहिए। और उसकी कीमत बताया ना कि तय कर चुके हम लोग, दे चुके हैं, तो वो तो हमारा ही देश का और अपना नुकसान कर रहे हैं हम लोग, क्योंकि आपने जो टीवी खरीदी होगी उसकी कीमत आप लोगों ने दे दी होगी, अब उसे जलाइए, तोड़िए फोड़िए, China को थोड़ी कोई फर्क पड़ने वाला है, आपको ही फर्क पड़ेगा, सरकार को भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा।